आप लोग भी ऐसे एयर फिल्टर यूज करना चाहते होंगे और आप भी यूज कर सकते हैं बहुत ही इजी टू यूज है और कोई भी इस एप्लिकेशन थर्ड पार्टी एप्लिकेशन को आपको इंस्टॉल नहीं करना है वह एप्लिकेशन आपके मोबाइल में अल्रेडी इंस्टॉल है और बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं तो आप इस वीडियो को लाश्ट टक जरू देखिए और मैं बताऊंगा कि आप कैसे इस एयर फिल्टर को आप यूज कर सकते हैं बहुत ही असानी के कारा और मैं यह दावे के साथ का सकता हूं कि 95% लोगों के मोबाइल में यह एप्लिकेशन अल्रेडी इंस्टॉल होगा तो आप इस वीडियो को लाश्ट टक जरू देखिए और अगर आप इस चैनल पर नहे हैं तो इस चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब कर दिए क्योंकि ऐसे ही आप सोच भी नहीं सकते हैं कि इंस्टाग्रम से मैं ऐसे एर फिल्टर का यूज कर सकते हैं जब आप इंस्टाग्राम के camera पर click करेंगे तो आपको normal filter जो already मिलते हैं आप वह ही filter उज़ करते हैं और उतना वह ज्यादा advanced label के AR filter भी नहीं होते हैं तो आपको उसमें ज्यादा मज़ा नहीं आता है बट मैं आपको instagram में ही बताऊंगा कि आप कैसे उस filter को यूज़ कर सकते हैं तो इस चैनल को subscribe कर दीजिए और like कर दीजिए क्योंकि बहुत ही मैंना से मैं इस वीडियो को बना रहा हूं तो सबसे पहले आपको description box में मेरा instagram profile का link मिल जाएगा उस link पर click करके आप मेरे instagram profile पर जाएए और जैसे ही आप मेरे顆 profile पर जाईएगा वहां पे एक highlight में आपको दिखेगा AR आपको यहां पर highlight में आपको दिख जाएगा highlight में AR इस पर click कर रहा है और अप फोच में कि यहां पे कैसे करना है? तो आप देखें यहां पर लिखा है टेक नोमड बाई आफ्टर फॉर्ट यहां पर आपको इसी पर क्लिक करना है जो यह इस्टाग्राम पर बहुत सारे ऐसे डेवलपर है जो इस तरह के फिल्टर अप्लोड करते रहते हैं इस्टाग्राम कभी इसको प्रोमोट नहीं करता है तो आपको उसी पर यहां पर दिख रहे हैं इसी पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहां पर दिखेगा मोर नामा के प्राणी आपको यहां पर दिखेगा तो More पे click करना है More normally के बाद आपको यहाँ पे जाना है browse effect browse effect browse effect पर जाने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐसे आपको effect मिल जाएगे और बहुत सारे ऐसे डेवलोप ऐको जो यह effect डेवलोप करके आपको यहाँ पे post करते है。 तो आप इस इस फिल्टर को यूज़ कर सकते हैं बहुत ही असानी से और यहां पर जो मैंने यूज़ किया था आपको यहां पर यहां पर उप साइड में दीख रहा है और इस पर जाने के बाद आपको दीखेगा इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको एडवांस लेबल का थोड़ा और इंट्रेस्टिंग आपको एर फिल्टर मिल जाएगा और आप देख सकते नीचे स्क्रोल किजेगा तो बहुत ही अच्छे अच्छे फिल्टर मिल जाएंगे तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कॉमेंट में बताएए और अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब और लाइक कर दीजे क्योंकि आपके सब्सक्राइब और लाइक से बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलता है चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही ज